हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे प्रश्न नंबर जो है कि छः से, और इसके पहले वाले वीडियो में हम बताए थे प्रश्न नंबर एक से लेकर के जो है कि प्रश्न नंबर पाँच तक के प्रश्नों को बताया गया था, और अभी तक उसे आप नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है या प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे सभी वीडियो जो है कि प्रत्येक दिन का आपको मिलता रहेगा। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर छः। आपका प्रश्न नंबर छः कहता क्या है जरा देखिएगा। कहता है कि कोई धन पाँच प्रतिशत, कहता है कि कोई धन जो है पाँच प्रतिशत, तो जो धन होता है हम लोग जानते हैं क्या क्या होता है, वो आपका मूलधन होता है। क्या होता है? मूलधन। तो मान लेते हैं कि माना, माना मूलधन, ठीक है, मान लेते हैं कि मूलधन कितना है आपका पी, ठीक है, और नहीं है तो हम ऐसे डायरेक्ट भी आप लोग लिख, लिख सकते हैं, ठीक है, आपको समझना है तो हमको लिखना ही पड़ेगा। चलिए मूलधन जो है कि मान लेते हैं कि पी आपका मूलधन है। कहता है कि पाँच प्रतिशत, तो जो आर है, आर जो दर है आपका कितना परसेंटेज है, पाँच परसेंटेज, ठीक है। इसके बाद आगे कहता है कि तीन वर्ष के लिए समय कितना कह रहा है, यन बराबर कितना वर्ष, तीन वर्ष, तीन वर्ष के लिए उधार लिया गया, तीन वर्ष के लिए उधार लिया है। यदि तीसरे वर्ष में देखिएगा, तीसरे वर्ष का पूरा का नहीं, जो तीसरा वर्ष है, यानी तीसरे वर्ष का जो ब्याज है आपका चार सौ कितना है, इकतालीस। देखिए तीसरे वर्ष का ब्याज दिया है ना, देखिएगा इसमें आपको समझना है, तीसरे वर्ष का जब ब्याज दिया है तो सबसे पहले हम लोग मिश्रधन निकालेंगे दो वर्षों का, कितने का, दो वर्षों का, और जो मिश्रधन हम लोग दो वर्षों का निकालेंगे वही आपका मूलधन का काम करेगा। कि, किसका काम करेगा, मूलधन का। और मूलधन का काम किस कितने वर्षों के लिए करेगा, तीसरे वर्ष के लिए जो है कि वह मूलधन का काम करेगा। दो वर्ष का निकालने के बाद कहता है कि तीसरे वर्ष का जो ब्याज दिया है आपका कितना दिया है, चार सौ जो है कि इकतालीस। तो ब्याज कितना दिया है देखिएगा, ब्याज दिया है दोस्तों चार सौ कितना दिया है, इकतालीस, ठीक है। तो पहले निकालते हैं क्या, दो वर्ष का पहले मिश्रधन निकालते हैं कि मिश्रधन कितना होगा। चलिए तो लिखेंगे कि दो वर्ष का मिश्रधन, दो वर्षों का मिश्रधन बराबर हो जाएगा पी कोष्टक में वन प्लस आर बटा में क्या, सौ का पावर कितना, एन। तो आर कितना परसेंटेज है, पाँच है, समय कितना है, दो। ये नहीं कि समय तीन लीजिएगा, तीन वर्षों का ब्याज आपका दिया गया है तो दो वर्षों तक हम लोग निकालेंगे, और तीसरा वर्ष में जो है जो आपका मिश्रधन निकलेगा वही आपका मूलधन का काम करेगा। तो यहाँ से आपका कितना हो जाएगा, देखिए पी हो जाएगा और पाँच से कम पाँच हो जाएगा, आइए आपका कितना हो जाएगा बीस, ठीक है। और बीस से कम बीस और क्या इक्कीस, यानी कि इक्कीस बटा में बीस होगा, और घात दो है तो दो बार लिखेंगे, यानी कि इक्कीस बटा में कितना बीस। तो ये आपका हो जाएगा पी, इक्कीस से इक्कीस में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चार सौ इकतालीस होगा, और बटा में कितना हो जाएगा चार सौ।
अब देखिए जो मिश्रधन है, मिश्रधन क्या है, ये आपका मिश्रधन है ना, तो जो मिश्रधन है तीसरे वर्ष के लिए यही आपका मूलधन का काम करेगा। तीसरे वर्ष के लिए किसका काम करेगा, मूलधन का। तो लिखेंगे कि मिश्रधन तीसरे वर्ष के लिए मूलधन का काम करेगा। किसका काम करेगा, मूलधन का। यानी कि लिखेंगे तीसरे, मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि तीसरे वर्ष यानी कि मिश्रधन जो है तीसरे वर्ष के लिए मूलधन का काम करेगा। जो हम लोग का दो वर्षों का मिश्रधन निकला है तो तीसरे वर्ष के लिए जो है कि वही मूलधन का काम करेगा। लेकिन एक बात याद रखिएगा, दो वर्षों का हम लोग निकाल लिए हैं तो तीसरा वर्ष बचा कितना वर्ष, एक वर्ष। तो अब जो समय है, समय आपका एक होगा। नंबर एफ यानी कि जो समय है कितना काम करेगा, एक। और पी जो है मूलधन जो है पी यानी कि एक सौ चौवालीस, एक सौ एक, चार सौ इकतालीस बाटा में कितना, चार सौ। क्लियर है। आप परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज जितना है आपका वही रहेगा, तो आर बराबर कितना परसेंटेज रहेगा, पांच परसेंटेज। ठीक है, तो तीसरे वर्ष का निकालेंगे, लेकिन कहता है कि तीसरे वर्ष का ब्याज, तो जो ब्याज है तब तक आपका ब्याज कितना है, चार सौ इकतालीस कहता है क्या ये ब्याज है, तो इतने का जो ब्याज है इस मूलधन के और समय के ब्याज के क्या होगा, बराबर होगा। तो हम लोग का हो जाएगा क्या, समय, ब्याज का फार्मूला पता है ना, पी गुणे एन, पी गुणे ए, आर गुणे क्या, टी। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा पी, मूलधन कितना है पी चार सौ कितना इकतालीस बटा में क्या चार सौ गुणे आपका क्या होता है आर, यानी फाइव परसेंटेज और गुणे समय कितना है एक बटा में कितना आपका होता है सौ। ठीक है, अब यहाँ से हम लोग करेंगे सोल्यूशन, तो यहाँ से हम लोग कटाएंगे तो देखिए क्या होगा, ये आपका कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोग का हो जाएगा, अब इससे ये क्या होगा कट जाएगा, एक बराबर हो जाएगा आपका पी बाटा में हो जाएगा, गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा आठ हजार। याद रखेंगे फ्रेंड्स, यदि आपका अंश का मान बराबर हो, अंश का मान क्या हो बराबर, देखिए अंश में चार सौ इकतालीस है, ऊपर भी चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस से चार सौ इकतालीस आप क्या कर सकते हैं कटा सकते हैं। यदि हर में भी बराबर होता तो हर से भी क्या कर सकते हैं कटा सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर आपका चार जो है कि चालीस होता, सॉरी चार भी होता तो चार से चालीस चार सौ को क्या करते हैं कटा लेते हैं। जब हर बराबर होता है तो ऐसे हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। चलिए तो यहाँ से हम लोग का तिर्यक मल्टीप्लाई होगा तो पी बराबर हो जाएगा कितना आठ हजार रुपया। कितना है, कितना रुपया आठ हजार रुपया, तीन है ना, तीन जीरो होगा, तो यानी कि आठ हजार रुपया, यानी कि जो मूलधन है, मूलधन कितना हुआ आठ हजार रुपया, तो यानी कि आठ हजार रुपये का जो ब्याज है तीसरे वर्ष में आपका कितना हो जाएगा चार सौ इकतालीस रुपया होगा। तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, कितना है आठ हजार। तो दोस्तों उम्मीद होगी कि आपको समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, और वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए ये रहा आपका प्रश्न नंबर छः, देखते हैं प्रश्न। तो चलिए प्रश्न नंबर जो है कि सात देखते हैं। प्रश्न नंबर सात जो है कैसे सोल्यूशन करेंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग जो है कि इसके पिछले वाले वीडियो में जिस तरह से प्रश्न नंबर चार का सॉल्यूशन किया गया था आपको याद भी होगा, वही प्रोसेस सेम हम लेकर चलेंगे आपका प्रश्न नंबर सात में। आपको प्रश्न नंबर चार याद होगा। चलिए शुरू करते हैं। कहता क्या है जरा देखिए, कहता है कि कोई धन कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज की दर से छह वर्ष में तीन गुना, मान लेते हैं वह धन कितना है, सुनिएगा पहले मैं लिखता हूं, मान लेते हैं वह धन कितना है पी, आपका मूलधन आपका पी है, ठीक है। अब कहता है कि समय यदि आपका छह वर्ष हो, लेता है समय कितना छह वर्ष, तो आपका टोटल आपका जो मिश्रधन होता है यानी कि टोटल आपका बढ़ करके बन जा रहा है तीन गुना हो जाता है, यानी कि इस पी का जो मूलधन है, मूलधन का क गुना तीन गुना, तो आप तीन गुना है ना, हाँ मूलधन का तीन गुना तो कितना हो जाएगा थ्री पी, समझे है ना। टोटल आपका क्या है चक्रवृद्धि मिश्रधन है, क्या है चक्रवृद्धि मिश्रधन। चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है। तो वह उसी दर से यानी कि जब आर ए परसेंटेज लगता है वही दर आपका रहता है, तो कहता है कि कितने वर्ष में सत्ताईस गुना हो जाएगा। अब कहता है कि वही आपका क्या है मूलधन है, वही आपका मूलधन रहेगा, लेकिन यह पहली शर्त कह रहा था, जरा दूसरी शर्त समझिएगा ध्यान से। कहता है कि यदि मूलधन आपका वही हो, धन आपका वही हो, लेकिन समय बताइएगा कितने वर्ष में आपका जो है, आपका जो चक्रवृद्धि मिश्रधन है, चक्रवृद्धि मिश्रधन आपका कितना कहता है कि सत्ताईस गुना, तो सत्ताईस कितना पी, कितने समय में आपका इतना हो जाएगा। तो बस कुछ नहीं करना है, आपको फार्मूला याद है। चलिए रखते हैं ए चक्रवृद्धि मिश्रधन थ्री पी है ना, तो थ्री पी बराबर हो जाएगा प्रश्न के अनुसार, कहता है कि पी बराबर आपका हो जाएगा वन प्लस दिया है आर बटा में सौ रहेगा ही ये, और आपका समय कितना है छः, भाई पी से पी क्या हुआ कट गया तो थ्री बराबर हो जाएगा वन प्लस आर बटा में सौ, अब पावर कितना होगा दोस्तों छः होगा ना, समीकरण नंबर एक बना। आते हैं इसमें, अब समझना है तो समय लगेगा। यह हो जाएगा सत्ताईस पी बराबर, फिर मूलधन, मूलधन पी ए था, लेकिन कहता है कि दर वही रहना चाहिए, आर आपका वही रहेगा, लेकिन समय पूछ रहा है कि समय भाई कितना लगेगा कि आपका जो है सत्ताईस पी हो जाए, तो इससे पी यह क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, तीन को पावर तीन करते हैं तो सत्ताईस होता है ना, ये हो जाएगा वन प्लस आर बटा में कितना सौ का पावर कितना यन। अब देखिएगा भाई घातवा हटाएंगे तो वह बाटा में चला जाएगा, किसमें जाएगा बाटा में, बाटा में क्यों जाएगा भाई घात तीन है, हटाएंगे तो अंडर यानी थ्री अंडर रूट लगेगा ना, और three under root, three under root यानी कि ऐसे लगेगा कि नहीं लगेगा जब भाई तीन घात हटाएंगे तो। नहीं क्लियर हुआ समझिए। यदि आपका x का स्क्वायर बराबर छः है तो अब हम लोग x बराबर लिखते हैं तो घातवा हटाएंगे तो इधर करणी लग जाती है का छः, हाई करणी यदि हटाना चाहते हैं तो करणी हटाएंगे तो एक बटा में कितना घातवा लगेगा दो। अब समझिए यहाँ पर यदि तीन हो तो यह आपका हो जाएगा तीन करणी में छः, ठीक है। हाई करणी अब हटाएंगे तो यक्स बराबर हो जाएगा छः का घात हो जाएगा, करणी में तीन है ना तो एक बटा में कितना तीन, समझे है ना। तो वही प्रोसेस है, तीन जब हटाएंगे तो इतना न लिख करके हम लोग लिख सकते हैं तीन बराबर वन प्लस आर बटा में सौ, अब पावरवा हो जाएगा यन बटा में कितना तीन, समझे है ना। समीकरण नंबर कितना बना दोस्तों दो। अब देखिएगा क्या ये थ्री बराबर इतना है, थ्री बराबर इतना है, तो ये तीन के जगह हम लोग क्या इस मान को उठा कर रख सकते हैं या समीकरण एक समीकरण दो से तुलना भी कर सकते हैं। तो करिएगा तो वन प्लस आर बटा में सौ है, अब पावर छः है, बराबर हम लोग रख सकते हैं, इसी में रख दीजिए, नहीं है तो तीन को हटा दिए, इतना रख दिए, और इसके बाद है वन प्लस आर बटा में कितना सौ है, अब पावर कितना है दोस्तों, यन बटा में कितना है तीन। आ घातांक का नियम मालूम है ना, घातांक का नियम मालूम होगा ना, तो चलिए घातांक का दोनों का जो है कि आधार बराबर है, तो घात अलग अलग है तो घातों का तुलना यानी कि छह बराबर यन बटा में कितना हो जाएगा तीन, तो छह तिरी कितना अठारह, यानी कि समय जो है कितना छह तिरी अठारह, हाँ अठारह वर्ष, यानी कि टोटल आपका अठारह वर्ष होगा, यानी कि अठारह वर्ष लगेगा को गुना होने में भाई सत्ताईस गुना चक्रवृद्धि, यानी कि मूलधन का कितना सत्ताईस गुना यदि करना है तो हम लोग कितना वर्ष लगेगा अठारह। ठीक है, अब आप लोग जो है इससे भी पकड़ सकते हैं। यदि आपका तीन वर्ष यानी कि छह वर्ष में तीन हो रहा है तो सत्ताईस के लिए आपका कितना हो जाएगा, तीन छह अठारह होगा कि नहीं होगा, तो अठारह वर्ष नहीं हो जाएगा। तो ऐसे भी आप लोग समझ सकते हैं, यानी कि हल नहीं करना चाहते हैं तो उसी तरह से ऑप्शन भी खोज सकते हैं। चलिए तो अब जो है आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ की तरफ जरा बढ़ते हैं हम लोग। तो प्रश्न नंबर आठ है कि जरा देखिएगा, कहता है कि यदि ब्याज छमाही हो तो छमाही होता है तो आप लोग पहले भी समझ गए होंगे छमाही में क्या क्या प्रोसेस चलता है। तो 400 का 10% ब्याज की दर से आपका एक सही एक बटा में दो वर्ष में मिश्रधन मिलेगा। तो देखते हैं क्या क्या दिया है। अब देखिएगा, कहता है कि P बराबर आपका 400 रुपया है, आज जो दर है कितना परसेंटेज है, दर पर दस परसेंटेज है। और कहता है कि जो समय है, समय बराबर है दो एक सही एक बटा में कितना, दो का मतलब हुआ दो दूनी के चार और एक कितना, पांच बटा में दो वर्ष हुआ कि नहीं हुआ, हुआ ना। अब जरा समझिए, आते हैं हम लोग सैम्पल पे क्या क्या कहता है। कहता है कि मिश्रण निकालिए, तो कुछ नहीं करना है। देखिएगा वो भी कहता है कि क्या छमाही, क्या कहता है दोस्तों, छमाही कहता है। तो छमाही कहता है तो छमाही साल भर में कितनी छमाही होती है, दो होती है ना। तो साल भर में जो है कि दो, दो, दो जो है कि छमाही होती है, तो आर में दो से विभाग देते हैं और जो समय है समय में दो से क्या करते हैं गुणा। यह छमाही का क्या है नियम है कि जब छमाही पूछता है तो जो दर होता है दर में दो से भाग देते हैं, आज समय जो होता है समय में दो से मल्टीप्लाई करते हैं, समझे ना। अब देखिएगा तब तो हाई दो से दो का हुआ कट गया, तो समझिए कितना वर्ष बच, दो एकम दो है गलत है ना, दो एकम दो और एक तीन ना होगा, तो हाई कितना वर्ष हो गया दोस्तों, तीन वर्ष। कितना अब समय कितना काम करेगा, तीन वर्ष का, हाई हो जाएगा कितना परसेंटेज, पांच परसेंटेज।
क्लियर हुआ? अब कहता है कि क्या निकालिए, मिश्रधन निकालिए, तुरंत फार्मूला रख दो भाई। तो ए बराबर हो जाएगा पी आपका कितना है 400 कोष्टक में वन प्लस परसेंटेज कितना है फाइव बाई क्या सौ, और समय कितना है क्या थ्री। आ जाओ भाई यहाँ पे 400 कोष्टक में हो जाएगा ये आपका 20 हो जाएगा, अब 20 यानी कि इक्कीस बटा में कितना हो जाएगा 20 का पावर थ्री, तो यह हो जाएगा कितना 400 गुणे इक्कीस बटा में 20 और गुणे इक्कीस बटा में 20 और गुणे इक्कीस बटा में कितना 20। ठीक है, हाई दो गो जीरो से दो गो जीरो का होगा कट जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी के चार, हाई चार से चार कट गया, बच गया क्या जरा देखिए इक्कीस से जब इक्कीस में गुणा करेंगे तो मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हैं कितना आ रहा है। चलिए तो चलिए मैंने यहाँ पर गुणा कर दिया है, देखिए यहाँ पर मैं गुणा, गुणा कर दिया हूँ ताकि समय ना लगे आपका, आप जो है गुणा भी करके आप देख सकते हैं। तो आप जो है गुणा करेंगे, देखिए इक्कीस से इक्कीस में, इक्कीस गुणे इक्कीस यानी कि इक्कीस से इक्कीस में गुणा किए हैं तो हम लोग का चार सौ इकतालीस आया है, ये तो पता ही हम लोगों को। फिर लेकिन इक्कीस से गुणा करेंगे तो आपका हो जाएगा नौ हज़ार दो सौ कितना इकसठ, तो ये आपका हुआ कितना दोस्तों नौ हज़ार दो सौ इकसठ हुआ। अब बाटा में कितना बचा है दो, और डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, जरा डिवाइड करके हम दिखा देते हैं, नौ दो छः एक, अरे भाई हाँ छोटा है इसीलिए मैं डिवाइड कर दे रहा हूँ, यदि बड़ा होता तो खुद मैं डिवाइड नहीं करता। तो हाई हो जाएगा कितना, दो चौके आठ होता, और यह हो जाएगा दो छः के कितना बारह हो जाएगा, फिर छः उतरेगा दो तीन छः हुआ। फिर देखिए अब यहाँ पर जरा समझिएगा, संख्या एक उतर रही है, समझिएगा जरा यहाँ पे संख्या एक उतरी है ना, और तभी संख्या उतारने पर भी भाग नहीं जा रही है, तो फिर दूसरी संख्या उतारने के लिए पहले यहाँ पर देखिए पॉइंट बढ़ेगा एक, क्योंकि संख्या है नहीं तो पहले तो पॉइंट बढ़ेगा, लेकिन संख्या उतारे थे तभी भाग नहीं जा रहा है, तो फिर अब पॉइंट बढ़ गए, इसके बाद जीरो बढ़ाएंगे, क्योंकि जब दो संख्याएं एक साथ उतरती हैं तो पहले जीरो बढ़ाया जाता है, आपको पहले ही पता होगा। तब यह दस हो जाएगा, दो पचे कितना दस, तो आपका हो गया दोस्तों कितना चार सौ तिरसठ दशमलव जीरो पाँच क्या रुपया, यानी कि आपका जो मिश्रधन है, मिश्रधन हो जाएगा चार सौ तिरसठ यानी कि दशमलव जीरो पाँच, यानी कि चार सौ तिरसठ रुपया और पाँच पैसा जो है कि आपका टोटल जो है कि मिश्रधन होगा। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, सी, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। तो उम्मीद होगी आपको ये बिल्कुल समझ में आ गया होगा। यदि नहीं समझ में आता है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं किस स्टेप में आपको परेशानी हो रही है। चलिए आज बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ आपसे कहता क्या है जरा देखिएगा। तो नौवा क्या कहता है जरा देखिएगा, कहता है कि यदि कोई धन तीन वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज से तीन सही तीन बटा आठ गुना हो जाता है तो ब्याज की दर क्या होगी। तो फ्रेंड्स आप लोग जो है कि अभी जो है कि हम लोग प्रश्न नंबर जो है कि सात, प्रश्न नंबर सात जिस तरह से सॉल्यूशन किया गया है वही प्रोसेस सेम चलेगा आपका प्रश्न नंबर किसमें, आठ में। तो ज़्यादा नहीं करना है कुछ नहीं, आपका जो है कि सिर्फ आपका जो है कि जितना गुना हो रहा है सिर्फ उसको देखना है और फार्मूला बस हम लोग को ये लगाना है। ठीक है, चलिए तो कहता है कि कोई धन, तो मान लेते हैं वो धन कितना है पी, यहीं पे हम लोग सॉल्यूशन करते हैं। देखिएगा यहीं पे हम लोग आ जाइए, कहता है कि तीन वर्ष में, अब समय कितना वर्ष है, तीन वर्ष, ठीक है, मैं बना रहा हूं यहाँ पे। कहता है कि तीन वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज से मान लेते हैं मूलधन कितना है, पी है, मूलधन नहीं दिया है तो मानेंगे क्या, पी। अब कहता है कि जो मूलधन है चक्रवृद्धि ब्याज से तीन सही तीन बटा में आठ गुना, तो मूलधन जो है पी चक्रवृद्धि ब्याज से तीन सही तीन बटा में कितना, आठ गुना, तब तो ये कितना हो जाएगा, तीन आठ चौबीस, और चौबीस चार कितना हो जाएगा, सत्ताईस बटा में आठ आई इंटू क्या, पी बराबर पी कोष्टक में हो जाएगा वन प्लस आर बटा में कितना, सौ होगा कि नहीं होगा, पावर कितना, तीन। यही से बना, समझ में आ गया, उम्मीद होगी। चलिए पी से पी क्या हुआ, कट गया, सत्ताईस बटा में आठ को लिख सकते हैं तीन का तीन बटा में दो का पावर कितना, तीन, आई इजिकल टू है वन प्लस आर बटा में कितना दोस्तों, सौ। अब पावर कितना है, तीन। अब हम लोग पता है ना कि घात जब बराबर रहता है तो बेसों का तुलना किया जाता है, तो तुलना कर दीजिए, तीन बटा में दो बराबर है वन प्लस आर बटा में कितना, सौ है ना। अब इसको जरा इधर भेज दीजिए, तो इसको इधर भेजेंगे तो हो जाएगा तीन बटा में दो माइनस एक is equal to are बटा में कितना, सौ हो जाएगा। तो दो एकम दो और तीन में से एक घटेगा तो एक बटा में कितना हुआ, दो बराबर हो जाएगा आर बटा में कितना दोस्तों, सौ। हाई हो जाएगा दो से सौ में भाग देंगे तो पचास होगा कि नहीं होगा, पचास होगा ना, तो यह हो जाएगा आर बराबर कितना दोस्तों, पचास परसेंटेज होगा, यानी कि ब्याज की दर कितना परसेंटेज है, पचास परसेंटेज, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, डी, आपका पचास परसेंटेज। तो उम्मीद होगी आपको बिल्कुल समझ में आ गया है। ऑप्शन नंबर जो है कि आपका डी करेक्ट था, पचास परसेंटेज है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर हम लोग प्रश्न नंबर दस देखेंगे। प्रश्न नंबर दस कहता क्या है जरा देखिएगा, तो देखिएगा प्रश्न नंबर दस, प्रश्न नंबर दस में जो जो फार्मूला लगेगा हम पहले लिख दें, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज जो है कि फार्मूला पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं और याद भी है। चलिए कहता है कि मूलधन कितना, मूलधन तो मान लेते हैं पहले जो, जो है कि हम मैं प्रश्न पढ़कर सुना देता हूँ। प्रश्न देखिएगा स्क्रीन पे दिख रहा है, कहता है कि मूलधन जिस पर तीन वर्ष का दस परसेंटेज प्रति वर्ष की दर से सरल ब्याज, यानी कि सरल ब्याज जो साधारण ब्याज है, एवं चक्रवृद्धि ब्याज जो प्रति वर्ष देय है का अंतर यदि इकतीस है यानी कि होगा, जब इकतीस जब अंतर होता है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का, तो उस समय आपका जो है कि कितना मूलधन होगा। आज जब इन दोनों का अंतर हम लोग निकालेंगे, साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का तीन वर्षों पर यदि निकालते हैं अंतर और देखते हैं कि दोनों का अंतर कितना आता है, उसके बाद उस पर जो है कि आपका कितना अंतर पर कितना जो है कि मान मिलता है मूलधन, उसी के अनुसार हम लोग चलेंगे। पहले देखिए कुछ नहीं करना है, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, साधारण ब्याज, दोनों का अंतर पहले देख लेना है कितना है, और उतने पर सौ पर निकालेंगे तो मान लेते हैं कि दोनों का अंतर पाँच आया, तो पाँच रुपये का जब अंतर हो रहा है दोनों के बीच, तो सौ रुपये पर पाँच रुपये का अंतर हो रहा है, तो इसलिए हम लोग निकालें कितने पर, कहता है कि इकतीस रुपये जब अंतर होता है तब, तो कुछ नहीं करना है, बस SIMPLE तरीका। चलिए कहता है कि मान लेते हैं कि यहाँ पर माना गया है, मान लेते हैं कि वह मूलधन कितना है सौ, यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। अब मूलधन सौ है तो कहता है कि समय तीन वर्ष लिया जा रहा है, और जो कि कहता है कि आर परसेंटेज की दर कितना है, दस परसेंटेज। कितना परसेंटेज है दोस्तों, दस परसेंटेज, दस परसेंटेज। और कहता है कि सरल ब्याज एवं चक्र चक्रवृद्धि ब्याज, तो पहले जो है कि चक्रवृद्धि ब्याज निकाल लीजिए। तो चक्रवृद्धि ब्याज, तो यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज बराबर हो जाएगा पी होता है तो पी का मान कितना है, सौ कोष्टक में हो जाएगा वन प्लस आर परसेंटेज कितना है, दर बटा में कितना, सॉरी दस बटा में कितना, सौ। और इसके बाद जो है यहाँ बड़ा कोष्टक लगेगा, समय कितना है, तीन वर्ष का समय है, माइनस कितना है, वन। जरा सोल्यूशन करेंगे तो यह हो जाएगा सौ, और कोष्टक में हो जाएगा है जीरो जीरो कट गया, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह कितना, सॉरी दस एकम दस एक कितना, ग्यारह बटा में कितना, दस। अब पावर कितना है, तीन, तो भाई हटाइए नहीं, इसको लगाइए पहले। अब पावर कितना है, तीन, अब माइनस कितना होगा, वन। अब देखिए सौ है, कितना है, सौ, और सौ है, और कोष्टक में आएंगे तो इसका यदि स्क्वायर हम लोग करते हैं तो कितना होगा देखिएगा, ग्यारह ग्यारह हम एक सौ इक्कीस होगा कि नहीं होगा, तो यहाँ पर एक सौ इक्कीस होगा, मल्टीप्लाई हम करा दे रहे हैं वन टू वन, ठीक है, और ये हो जाएगा one two one, one three three one, यानी कि तेरह इकतीस कितना हो रहा है, तेरह इकतीस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तेरह कितना इकतीस, तो तेरह इकतीस हुआ, बाटा में यह हो जाएगा कितना, एक हजार, अब माइनस कितना हो जाएगा वन। इसके बाद हम लोग का हो जाएगा सौ गुणे हो जाएगा दोस्तों, इससे इसमें गुणा कर देंगे, इसको घटा देंगे तो आपका एक हजार में से तेरह सौ इकतीस घटेगा तो आपका हो जाएगा तीन सौ इकतीस होगा कि नहीं होगा, होगा ना। अब बाटा में कितना कितना होगा, एक हजार, तो हाई जीरो से जीरो का होगा, कट जाएगा ना। अब इसके बाद बच गया तीन सौ इकतीस बाटा में कितना, दस, ठीक है। अब हम लोग डिवाइड कर सकते हैं, तो डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा देखिएगा, तीन दहा में तीस, तीन दहा में तीस, और दशमलव हो जाएगा दस से कम कितना, दस, यानी कि तैंतीस दशमलव जो है कि एक रुपया, नहीं एक रुपया नहीं दस पैसा, तैंतीस रुपया, तैंतीस रुपया और कितना, दस पैसा, क्लियर है। अब देखते हैं जरा साधारण ब्याज कितना, साधारण ब्याज देखते हैं। तो साधारण ब्याज हम तुरंत यहाँ से फाइंड करते हैं। साधारण ब्याज पी कितना है, सौ गुणे आर कितना है, दस परसेंट, दस परसेंटेज, और गुणे समय कितना है, तीन बटा में कितना, सौ, हाई जीरो से जीरो है, ये का होगा कट गया, तो यह हो जाएगा कितना, तीस, कितना हुआ तीस, दस तैतीस। अब देखिएगा कहता है कि चक्रवृद्धि ब्याज जब इतना हो रहा है या साधारण ब्याज कितना, इतना। अब देखते हैं दोनों के बीच अंतर कितने का है, दोनों के बीच क्या निकालेंगे अंतर, तो दोनों का जब अंतर हो जाएगा तो दोनों का अंतर हम यहाँ पर डायरेक्ट निकाल रहे हैं, तो तैंतीस जो है पॉइंट वन माइनस कितना तीस, तो यहाँ पर घटाएंगे तो तैंतीस में से तीस घटेगा तो तीन होगा, तीन दशमलव कितना एक रुपया।
अब देखिएगा कितने पर तीन दशमलव एक रुपया यानी तीन रुपया दस पैसा कितने पर अंतर हो रहा है। जब सौ रुपया था तो तीन दशमलव एक रुपये का अंतर था दोनों के बीच, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच, कितने पर, सौ रुपये पर। तो यहाँ पर लिखेंगे कि जब एक रुपये यानी तीन रुपया, यहाँ पर ऐसे तीन रुपया दस पैसा का अंतर जब है कितने पर, सौ पर। तीन रुपया दस पैसे का अंतर कितने पर हो रहा है, सौ रुपये पर। तो कहता है कि आखिर में इक्कीस रुपये का अंतर, सॉरी इकतीस रुपये का यदि अंतर देता है तो इकतीस रुपये के अंतर पर हो जाएगा सौ बटा में तीन दशमलव एक और गुणे कितना हो जाएगा, इकतीस होगा ना दोस्तों। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, पॉइंट में है ना, तो कुछ नहीं करना है, दस से ऊपर नीचे क्या कर दीजिए, गुणा कर देंगे तो हम लोग का कितना मिलेगा देखिए, तो अब आप तो हाई हो जाएगा कितना, एक हजार होगा और गुणे कितना तीन, इकतीस है ना, तीन नहीं इकतीस। आप बाटा में हाई गुणा करेंगे तो कितना इकतीस, हाई कट गया ना, कितना हो जाएगा दोस्तों एक हजार रुपया, कितना एक हजार। यानी कि जब एक हजार रुपये पर यदि मूलधन हम लोग एक हजार रुपया लेते हैं और जो समय है और दर है वही रहेगा, वो चेंजिंग नहीं होगा, तो उसका जो है कि अंतर यानी कि जो मूलधन है, मूलधन कितना होगा, एक हजार रुपया होगा। किस पे, जब इकतीस रुपये का अंतर दोनों के बीच होता है तब। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर कौन सा, डी। ऑप्शन नंबर क्या है, डी आपका करेक्ट है। एक हजार रुपये पर जो है कि दोनों के बीच जो है कि इकतीस रुपये का अंतर होगा। क्लियर है, समझ में आया। चलिए बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता क्या है, जरा देखिएगा। तो चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह कहता क्या है, मैंने यहाँ पर पहले ही सोल्यूशन कर दिया है ताकि हमको जो है कि समझाने में परेशानी ना हो और आपको समझने में भी परेशानी ना हो, क्योंकि इसका प्रोसेस भी बहुत बड़ा है और मल्टीप्लाई भी करना जरा कठिन भी है। तो इस तरह से हम जो है कि यहाँ पर रख दिए, सिर्फ हम लोग समझा, हम हम जो है कि आपको समझाएंगे कैसे जो है प्रोसेस आपका चला है और कैसे जो है कि फाइंड करेंगे हम लोग, और वो भी देखिए। चलिए कहता है कि चक्रवृद्धि ब्याज की आठ प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष बाद इक्यासी सोलह यानी कि इक्यासी सौ सोलह रुपया कर्ज तीन बराबर किस्तों में चुकाना है, प्रत्येक किस्त का मान क्या है। देखिए तो मान लेते हैं कि प्रत्येक किस्त कितना है, एक्स रुपया है। प्रत्येक जो किस्त है वो कितने का है, एक्स रुपये का। अब देखिए पहली किस्त में चले हैं तो वो यक्स बटा में, यानी कि पहली किस्त प्रत्येक करें तो पहले का यक्स हो जाएगा बटा में, पहला वर्ष का हो जाएगा तो वन प्लस आठ परसेंटेज है तो आठ हो जाएगा, अब बटा में एक, आज समय पहला वर्ष है तो एक रखेंगे। इसके बाद वही जैसे दूसरे में दो, तीसरे में क्या तीन, और इसके बाद कहता है कि तीनों वर्ष, कहता है कि तीन बराबर वार्षिक किस्तों में जो आपका बाद तीन वर्ष बाद जो पूरा ब्याज है, पूरा जो है कि कर्ज है, यह तीन वर्ष के जो है कि क्या होगा बराबर, क्योंकि इन टोटल मानों को जोड़ेंगे तो इसका क्या होगा बराबर होगा। ठीक है, आगे।
यहाँ से चार से यदि घटाएंगे तो चार दूनी के आठ हो जाएगा, आ पच्चीस चौको सौ, ठीक है। तो पच्चीस से कम पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस दो कितना हो जाएगा सत्ताईस, तो सत्ताईस बटा में पच्चीस होगा, तो यदि भिन्न पलटेगी तो पच्चीस ऊपर चला जाएगा, बटा में क्या सत्ताईस प्लस, ये भी प्रोसेस वही किया गया है, तो इस यहाँ पर भी कटाएंगे तो दो हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा पच्चीस, तो ये भी हो जाएगा सत्ताईस बटा में क्या पच्चीस, और सत्ताईस बटा में पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा कितना सात सौ उनतीस बटा में कितना छः सौ पच्चीस होगा, भिन्न पलटेगी तो छः सौ पच्चीस ऊपर, वही प्रोसेस इसमें भी किया गया, वही प्रोसेस इसमें। लेकिन एक और तरीका है छोटा करने का। अब देखिए सभी के हर में जो है one plus one, one plus eight बटा में हंड्रेड, यानी कि एक धन आठ बटा में सौ, इसमें भी है, इसमें भी है और क्या इसमें भी, तो सभी में से यदि इनमें से कॉमन ले लेते हैं तो इसमें से निकल जाएगा, तो यहाँ पर सिर्फ एक्स बच जाएगा, इसमें दो है तो एक निकल जाएगा तो एक बचेगा ना, इसमें तीन बार है एक बार निकल जाएगा तो दो बार बचेगा, ठीक है। इसके बाद जो है जो कॉमन लेंगे इससे जो है यहाँ पर तीन है तो दो कट, एक कट जाएगा, आपका बचेगा क्या दो। तो उस तरह से जो है कि थोड़ा जो है कि हम लोग को आसानी भी पड़ सकती है, यानी कि पड़ सकता है, आसानी भी हो, हो जाएगा आप लोगों को। उस तरह से यदि कॉमन लेकर सोल्यूशन करते हैं तो इतना जो है मल्टीप्लाई करना भी नहीं पड़ेगा, छोटा मान होगा, ठीक है। इसके बाद इतना तो प्रोसेस किया गया, इन तीनों का इसके बाद एलसीएम लिया गया है। एलसीएम लेकर के डिवाइड जब हर से जो है कि एलसीएम में भाग दिए हैं, जितना बार भाग गए उसके बाद अंशों में गुणा किया गया है, उसके बाद अंशों को जितना मान आएगा उसको क्या किया गया जोड़ा गया है, is equal to. फिर वही प्रोसेस इसमें इसके कटा करके डिवाइड करने के बाद आपका भिन्न जो है कि तीन बार गुणा करने के बाद भिन्न को पलट दिया गया है। थोड़ा ये प्रोसेस बड़ा है, थोड़ा आपको समझने में भी जो है कि दिक्कत हो सकता है। यदि आपको नहीं समझ में आएगा तो कमेंट कीजिएगा, हम जो है कि इसका सोल्यूशन जो है कि थोड़ा शॉर्ट जो है कि तरीके से कर दिया जाएगा। यहाँ पर देखिएगा एक्स का मान निकालना है, देखिए इसका दोनों का हर बराबर है तो हर से हर क्या होगा, यहाँ से हर से हर क्या होगा कैंसिल हो जाएगा। तो x का मान निकालना है, x का ये गुणांक है तो गुणांक हटेगा तो इसका कितना लग, ये इन सभी का क्या लग जाएगा बट्टा। इसके बाद यहाँ से जब डिवाइड किया गया तो आपको कितना हुआ पच्चीस सौ रुपया, यानी प्रत्येक किस्त का जो पैसा है कितना हो जाएगा पच्चीस सौ रुपया होगा प्रत्येक किस्त का, ठीक है। तो ये तो थोड़ा प्रोसेस आपका बड़ा भी है और आपका जो मल्टीप्लाई करने में जो है कहीं ना कहीं मिस्टेक जरूर हो जाएगा, तो ये आपका थोड़ा प्रोसेस बड़ा है। और यहाँ से यदि हम लोग कॉमन लेकर हल करते हैं तो थोड़ा छोटा प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। उम्मीद होगी कि आपको ये समझ में आया होगा कैसे जो है सोल्यूशन किया जाएगा। इस टाइप का यदि छोटा क्वेश्चन भी हो सकता है तो हम लोग इस तरह से सोल्यूशन करेंगे, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न नंबर ग्यारह रहा। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर बारह। तो प्रश्न नंबर बारह में कहता क्या है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट है, देख लीजिएगा। तो प्रश्न नंबर बारह कहता क्या है, इस टाइप का क्वेश्चन जो है कि पहले यानी कि इसके पिछले वाले जो है कि वीडियो में आपको बताया गया था, इस टाइप का क्वेश्चन आपका आ चुका है। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर बारह कहता है कि सत्रह सौ पचास की एक राशि को दो बराबर भागों में विभाजित किया जा की जाती है कि पहले भाग का आठ परसेंटेज की दर से वार्षिक साधारण ब्याज, देखिएगा, और दूसरे भाग का निकालना है छः परसेंटेज की दर से वार्षिक साधारण ब्याज। कहता है कि दोनों बराबर हैं तो प्रत्येक भाग का जो है कि साधारण ब्याज निकालिए। तो कुछ नहीं करना है, चलिए समझिए।
कहता है तो मान लेते हैं कि मान लेते हैं पहला जो है कितना है एक्स, पहला भाग का जो है कि आपका मूलधन कितना है एक्स है। अब कहता है कि दोनों का जो भाग है दोनों मिला करके टोटल 1750 था, दोनों जो है कितना मिला करके है 1750। तो एक भाग माना गया है यक्स, तो दोस्तों दूसरा भाग कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा यक्स, यानी कि पूरे में जो पूरा मान है 1750, इसमें से यक्स को क्या करेंगे घटा देंगे, तो पता चलेगा कि भाई दूसरे का मान कितना है। नहीं क्लियर हुआ, समझिए, करेंगे दोनों का भाग मिला करके इतना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि पहला भाग इतना है और दूसरा भाग निकालने के लिए पूरे मान में से इसको यक्स को क्या करेंगे घटा देंगे, तो आपका पता चलेगा दूसरा भाग कितना है। लेकिन कहता है कि पहले भाग पर आठ परसेंटेज, ये जो पहला भाग है दर आपको लगाना है कितना परसेंटेज का, आठ परसेंटेज का दर लगाना है। वह वो दर से वार्षिक साधारण ब्याज एक वर्ष का कहता है भाई, एक वर्ष का निकालना है, ठीक है। तथा दूसरे भाग में छह परसेंटेज, तथा इसमें आपको कितना परसेंटेज, छह परसेंटेज, ठीक है। तो कहता है कि प्रत्येक भाग का ब्याज निकालिए। तो पहले हम लोग को ये चाहिए कि x का जो हम लोग x जो माने हैं, x का मान कितना हम लोग को फाइंड हो रहा है, जितना x का मान फाइंड होगा उसी का हम लोग को निकालना है क्या, ब्याज, ठीक है। अब चलिएगा पहले का यदि निकालते हैं तो पहला is equal to क्या, दूसरा, यानी कि पहले का ब्याज बराबर क्या, दूसरे का ब्याज। आपको अब जो एक प्रश्न में दे रहा है कि वार्षिक साधारण ब्याज बराबर है, ठीक है, ये है पहले का साधारण ब्याज is equal to क्या, दूसरे का साधारण ब्याज, ठीक है। फार्मूला क्या होता है, P, तो P का मान कितना है, x गुणे परसेंटेज कितना है पहले का, आठ परसेंटेज है, गुणे समय कितना रहेगा एक, अब बाटा में कितना रहेगा दोस्तों सौ, is equal to दूसरे में आएंगे तो फिर दूसरे का जो है कि आपका मान कितना, यानी कि मूलधन बोल सकते हैं इसे, यानी कि सत्रह पचास और माइनस कितना एक्स, आ गुणे दर कितने का है छह परसेंटेज गुणे क्या वन, बाटा में कितना सौ, ठीक है। इस सौ से सौ क्या होगा कट जाएगा, तो यहाँ से आपका कितना हो जाएगा देखिए ये हो जाएगा आठ ही एक्स बराबर हो जाएगा, यानी कि मल्टीप्लाई करेंगे तो यह कितना हो जाएगा छः शून्य शून्य, छः पच्चीस तीस को शून्य हासिल तीन हुआ, छः सत्ते बयालीस, बयालीस तीन कितना हो जाएगा बयालीस और तीन आपका पैंतालीस को पाँच हासिल जो है कि चार हो जाएगा। इसके बाद छः एकम छः, छः चार कितना दस, ठीक है, इतना हुआ। और माइनस आपका हो जाएगा छः एकम छः एक्स, इस इधर भेज दीजिए, छः एक्स को इधर भेजेंगे तो यह हो जाएगा आठ एक्स, इधर माइनस में इधर आएगा तो प्लस जुटेगा ना, तो छः आठ और छः कितना हो जाएगा चौदह एक्स is equal to हो जाएगा दस पचास, यानी दस हज़ार पाँच सौ, और एक्स बराबर हो जाएगा दस हज़ार पाँच सौ और बाटा में कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है।
और चौदह से इसको यदि डिवाइड करते हैं तो यह हो जाएगा सात सौ पचास रुपया। कितना हुआ, सात सौ पचास रुपया। यानी कि यक्स का मान सात सौ पचास हुआ तो इस पर यानी कि अभिष्ट ब्याज, यानी कि दोनों का जो अभिष्ट ब्याज यानी कि ब्याज हम लोग निकालेंगे तो हम लोग कितना मिलेगा, देखिए कितने पर निकालेंगे, सात सौ पचास पर निकालेंगे अभिष्ट ब्याज, यानी कि ब्याज पूछता है, पूछ रहा है तो ब्याज बराबर होगा सात सौ कितना पचास गुणे कितना परसेंटेज, ठीक है, पहले का पहले निकालिए परसेंटेज कितना है, आठ परसेंटेज गुणे कितना, एक बटा में कितना है सौ, तो भाई दो जीरो दो जीरो क्या होगा, कट जाएगा ना। अब देखिए यहां से हो जाएगा पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूनी के दस हो जाएगा, अब पंद्रह पच्चे पचहत्तर, ठीक है, और ये दो से कितना हो जाएगा चौक आठ, और पंद्रह चौक कितना हो जाए, पंद्रह चौक कितना हो जाएगा साठ रुपया। यानी कि प्रत्येक का जो ब्याज है, यानी प्रत्येक भाग का जो ब्याज है आपको कितना हो जाएगा साठ रुपया, प्रत्येक भाग का ब्याज कितना हो जाएगा साठ रुपया आपका होगा। क्लियर है? तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन ए, जो कि आपसे पूछा गया था दो हज़ार सात में आपसे पूछा गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर एक कौन सा करेक्ट है, ए। क्लियर हुआ? यहाँ पर कुछ नहीं करना था, पहला जो है कि टोटल दोनों का जो जितना मान दिया है, ठीक है, दोनों का जो मान दिया है इसको दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो मान लेते हैं पहला भाग एक्स है और एक्स पे कहता है कि आठ परसेंटेज, पहले भाग पे आठ परसेंटेज, उसके बाद दूसरा भाग निकालेंगे तो पूरे मान में से जो है कि एक्स घटा देंगे तो पता चलेगा दूसरा भाग कितना है, उस पर कितना छः परसेंटेज। और कहता है कि दोनों का जो साधारण ब्याज है, दोनों का साधारण ब्याज क्या है, बराबर है, तो बराबर है तो बराबर यहाँ पर कर दिया, इसके बाद एक्स का मान निकाल देंगे। आज जो एक्स का मान है दोनों का जो बराबर का है तो अभिष्ट ब्याज ये है, तो अब इस पर हम लोग निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि आपका हो जाएगा पंद्रह गुणे जो है कि चार, पंद्रह गुणे आठ गुणे एक, और बटा कितना पंद्रह नहीं सात सौ पचास पे निकालना है ना। लेकिन एक बात याद रखिएगा, आप लोग समझ रहे होंगे कि सिर्फ जो है कि आठ परसेंटेज वाला पे क्यों निकाला गया, यानी कि सिर्फ पहले वाले भाग पर क्यों निकाला गया, यानी कि इसी पर क्यों हम लोग निकाले हैं सिर्फ, ऐसी बात नहीं है। आप लोग यदि दूसरे भाग पर भी निकालेंगे तो आपका सेम आंसर आएगा, आप लोग दूसरे भाग से भी निकाल सकते हैं, ठीक है, या तो इस भाग से निकाल लीजिए या तो इस भाग से, दोनों भाग से आप निकालेंगे दोनों का मान सेम आएगा, ठीक है। क्लियर हुआ? यानी कि दूसरे में रखेंगे तो इतने में रखना पड़ेगा, पहले में रखेंगे तो इतने में रखना पड़ेगा, यानी पहला छोटा है तो हम लोग छोटे पर निकाल रहे हैं, यानी कि जो ब्याज है कितना हुआ साठ रुपया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तेरह देखते हैं, कहता क्या है प्रश्न नंबर तेरह। तो प्रश्न नंबर तेरह में कुछ नहीं करना है, सिर्फ हम लोग वही प्रोसेस लेकर चलेंगे जिस तरह से सोल्यूशन कर रहे हैं। चलिए कहता है प्रश्न नंबर एक, नगर की जनसंख्या दस परसेंटेज प्रति वर्ष बढ़ जाती है, यदि इस समय वहाँ की जनसंख्या जो है कि दस हजार हो तो तीन वर्ष बाद वहाँ की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। तीन वर्ष बाद आपसे पूछ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है। दे रहा है क्या, कहता है कि उस समय यानी कि P बराबर आपका कितना है, इस समय वहाँ की जनसंख्या दस हजार, कितना है दस हजार है। कहता है जो प्रतिवर्ष है दस परसेंटेज की दर से यदि बढ़ रही है तो कहता है कि तीन वर्ष में, समय कितना दिया है तीन वर्ष में, कहता है जनसंख्या, तो लिखेंगे अभीष्ट जनसंख्या, अभीष्ट जनसंख्या, जनसंख्या, तो अभीष्ट जनसंख्या कितना हो जाएगा, ठीक है। अभीष्ट जनसंख्या निकालने के लिए P, तो P का मान कितना है एक हजार, यानी कि दस हजार कोष्टक में वन प्लस आर परसेंटेज कितना है दस बाटा में कितना सौ का पावर कितना है तीन, जीरो जीरो क्या होगा कट जाएगा, हाई हो जाएगा कितना दस हजार गुणे, देखिएगा दस से कम दस से कि ग्यारह बटा में कितना दस, तीन घात है तो तीन बार लिखेंगे, ग्यारह बटा में कितना दस, ग्यारह बटा में कितना दस, तीन जीरो है ना, एक दो तीन जीरो कट गया, ग्यारह से ग्यारह से ग्यारह में गुणा करेंगे तेरह इकतीस होता है ना, पहले भी हम मल्टीप्लाई कर चुके हैं, तेरह कितना इकतीस, आई एक जीरो बढ़ा है तो क्या जीरो, यानी कि यह हो जाएगा क्या आंसर, यानी कि आपका हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ दस जो है कि जनसंख्या होगी कितने वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद। यदि आपकी वहाँ की जनसंख्या इस समय दस हजार है तो तीन वर्ष बाद यदि दस परसेंटेज की दर से यदि वृद्धि होती है तो तीन वर्ष बाद आपका हो जाएगा तेरह हजार तीन सौ दस, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, तीन हजार तीन सौ कितना दस। क्लियर है? वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चौदह कहता क्या है, जरा देखिए। तो प्रश्न नंबर चौदह कहता क्या है, एक बात याद रखिएगा आप लोग, इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। जब अंतर यानी कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का जब अंतर दिया था तो हम लोग जो है कि फार्मूला लागू भी किए थे और वो जो है कि पढ़े भी हैं प्रश्न को, आप, आप जो आपको जो है कि याद भी होगा। लेकिन उसमें अंतर ये था कि सिर्फ दो वर्ष का दिया था, लेकिन इसमें जब तीन वर्ष का देता है और दोनों का अंतर भी देता है, दर भी देता है, तो उसके लिए ये फार्मूला है तीन वर्ष के लिए देता है तब, दो वर्ष के लिए देगा, दो वर्ष के लिए फार्मूला पहले भी हम बता चुके हैं। तो चलिए देखते हैं कहता क्या है। कहता है कि पाँच वर्ष, पाँच प्रतिशत, यानी कि यह पाँच कितना परसेंटेज है, पाँच प्रतिशत। कहता है कि कोई धन, तो मान लेते हैं वह धन जो है, मान लेते हैं धन बराबर कितना है पी पर पाँच परसेंटेज। कहता है कि समय यन बराबर कितना है, तीन वर्ष का है। आ कहता है कि दोनों का अंतर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया है, यानी कि डी थ्री हम लोग मान सकते हैं या डी भी मान सकते हैं। ये थ्री जो है इंडिकेट कर रहा है कि तीन वर्ष के लिए है। यह दिया है कितना बाईस सौ, एक सौ बाईस, ठीक है, अंतर। तो बस कुछ नहीं करना है, बस हम लोग इसमें पुट करने देना है। तो डी थ्री यानी कि एक सौ बाईस इजकल टू हो जाएगा पी आपको फाइंड करना है, आर परसेंटेज पाँच है, बाटा में कितना सौ, पावर दो है, कोष्टक में आपका हो जाएगा तीन सौ प्लस परसेंटेज कितने का है पाँच परसेंट, बाटा में कितना है सौ, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा एक सौ कितना बाईस बराबर हो जाएगा पी, कटा देंगे तो कितना हो जाएगा बीस पच्चीस सौ होता है। अब यह हो जाएगा कितना गुणे एक बटा में बीस गुणे एक बटा में कितना बीस होगा गुणे, इसको हम लोग जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा तीन सौ पाँच बटा में कितना सौ, ठीक है। इसके बाद एक सौ बाईस हो जाएगा is equal to, यह हो जाएगा पूरा मल्टीप्लाई करेंगे तो पी यानी कि तीन सौ पाँच बाटा में आपका हो जाएगा, ये दो दूनी का चार सौ हो जाएगा और चार सौ और गुणे कितना सौ, ठीक है इतना। इसके बाद कटेगा तो कटाएंगे, अब देखिए पाँच से कटाएंगे तो पाँच छः तीस, पाँच छः कम पाँच, और ये हो जाएगा क्या पाँच चौको बीस, ठीक है। इसके बाद आपका P भी है ना, P, तो अब यहाँ से हो जाएगा इकसठ P is equal to आपका क्या हो जाएगा जरा देखिएगा, एक सौ बाईस से इसमें गुणा करेंगे तो पहले चार दूनी के आठ हो जाएगा, एक सौ बाईस गुणे चार दूनी के आठ यानी कि आठ हज़ार। आप बात आठ हज़ार पहले हुआ। इसके बाद P निकालना है तो P का यह गुणांक है तो यह हो जाएगा एक सौ बाईस गुणे कितना आठ हज़ार, आप बाटा में कितना इकसठ, ठीक है। अब यहाँ से मल्टीप्लाई हम लोग करके यदि डिवाइड करते हैं तो P बराबर आपका मिलेगा कितना, देखिए डिवाइड करेंगे तो आपका हो जाएगा कितना सोलह हज़ार, कितना हो जाएगा सोलह हज़ार रुपये, यानी कि मूलधन हुआ कौन सा है सोलह हज़ार रुपये आपका क्या होगा मूलधन होगा। क्लियर हुआ? तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, option number D B, option number B जो कि आपसे पूछा गया था दो हज़ार चौदह में, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है सोलह हज़ार रुपये। क्लियर हुआ? यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आपको याद रखना है कि अंतर जो दिया है तीन वर्ष के लिए पूछ रहा है तो वो फार्मूला आएंगे, और दो वर्ष का जो है फार्मूला पहले भी आपको बता चुके हैं कि दो वर्ष के लिए फार्मूला क्या लगेगा। तो ये रहा आपका प्रोसेस। तो उम्मीद होगी कि आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो चलिए।